रोजाना ताजा खबरे पॉने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले लालू यादव के लिए आई बड़ी बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव का अपने बड़े बेटे तेज प्रताप यादव की शादी में शिरकत करना लगभगते हो गया है लालू यादव अभी चारा घोटाले के तीन मामलों में सजा काट रहे हैं और इसी दवरान तबियत खराब होने के कारण रांची के रिम्स में इलाज करवा रहे हैं उनके करीबी भोला यादव ने कहा है कि राष्ट्र जनता अदल के प्रमुख ने पैरोल पर पांच दिनों की रिहाई के लिए अपील की है उन्होंने 10 माई से 14 माई तक के लिए के दुसे रिहाई मांगी है भोला यादव ने कहा कि उन्हें उमीद है कि लालू यादव के आगरह को स्विकार कर लिया जाएगा लालू यादव के बेटे तेज प्रताप की बाराग मई को एश्वर यराय से शादी होने वाली है दोनों की सगाई लालू यादव की गयर मौजूदगी में हुई थी उस समय लालू नई दिल्ली के एम्स में इलाज करवा रहे थे पैरोल पर रिहाई के आवेदन दिये जाने के बाद ख़बर है कि जारखंड सरकार ने लालू यादव की अपील को मान लिया है लेकिन अस्पताल में जांच प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही उन्हें रिहा किया जाएगा लालू यादव के एक बहुती करीबी ने अपने सूत्रों के हवाले से बताया है कि राजद प्रमुख की पैरोल पर रिहाई में अब कोई अर्चन नहीं है लेकिन कहते हैं कि क्रिकेट की तरह राजनीती में कभी भी कुछ हो सकता है इसलिए जब तक लालू यादव पैरोल पर रिहा नहीं हो जाते तब तक असमंजस की स्थिती बनी रह सकती है वैसे भी लालू यादव कब क्या करते हैं और उनके साथ कब क्या होता है कहा नहीं जा सकता याद रहे कि लालू यादव को चारा घोटाले में सजा के लिए राज़त के नेताओं ने शुरू ही से भाजपा की केंदर सरकार और खास और से प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी के साथ ही बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जिमेदार ठैराया है सयोग से जारखंड में भी भाजपा की सरकार है और लालू को पैरोल पर रहा करने का फैसला राजे के पुलिस महानीरीक्षक जेल ही फैसला लेंगे तथा यह फैसला जारखंड के मुख्यमंत्री रगुवर्दास के आदेश के मुताबिक ही होगा वैसे तेजस्वी यादफ समेत राजद के दूसरे नेता लालू के पैरोल के मामले में चुप है चुपी जद्यूंग खेमे में भी है कॉंग्रेस ने भी अभी तक कुछ नहीं बोला है